रादे राधे भक्तजणों दिपावाली को लेकर मہराजी ने बहुती खास बात बताई है हमारे दिपवाली बहुती खास हो सकती है लेकिन कैस तरह तो सुनते हैं महराजी के श्री मुखव ये दीपावली है तो अवध में भगवान श्री राम चंद्र जी तो ये उच्षो मनाया गया है दीप संपूर्ण युद्या दीप से प्रकासिते भगवान श्री राम 14 वर्ष बनवास के बाद अवध में बिराजमान हो रहे चक्करवरती सम्राठ पद पे तो ये अब इसे ह हम घर घर हमें लगता है पूरे भारत में मनती होगी कि शधभावना तो है और हमको ये समझना पड़ेगा कि जैसे हम दीपावली उत्रो में जुवा दी खेनने लगते हैं कि भाई आदे खेलना लगते हैं सान भर तो हमने खेलते हैं और सृनु क fatto hem भारी बिपत्ति आएं धर्मराज विदिष्टिर, महराज नल, दम्यंति, बड़े बड़े पावंद चरित्र हैं महापुर्षों के, क्यों? दियुत कीड़ा में कल्यूप का निवाश है, कल्यूप शरापीना, मांस खाना, परिष्ट्री गमन करना, श्वर्ण चोरी करना, द दाओं लगाएंगे, पर प्रभूशे, बुजन करो, अपने प्रिया प्रीतम का, या भगवत विग्रे किसी का, और बैठ जाओं माला ले करके, बारा बजे राखत्री तब, खुब नाम मंत्र जब करो, बड़ा सुद्धि, कई गुना बढ़ करके लाब मिलता है, दीपक जला लोगी का, खुब गुर्मंत्र जब करो, नाम जब करो, दीवत की राद ही नहीं हो, ये सब ये सब आपको असत मार्ग मिलने जाएगी, तो ये जो हमारा तेवहार है, इसका आंतरिक विश्वरूप है, हमारे हरदय में भक्तिकर दीप प्रेम करिबाती है, हमारे अंद प्रदय का भी अंदकार नुष्ट करना है, जब बाहर की दीपावली इतनी खुशी दे सकती है, तो अगर अंदर की दीपावली हो जाए, तो कितना अनंद आ जाएगा, तो हमानंद सिंद में डूप जाएगे, कौन सा दीप अंदर जलाया जता है, भक्तिका दीपक और प् शरीर नहीं है, आपका शुरूप सचिदानंद है, किसी भी सस्त्राश्त्र की ताकत नहीं कि आपको मार सके, और ये शरीर बच नहीं सकता, क्योंकि ये प्रकतिका है और ये मरेगा, जैसे ये बच्चा से कब जवान हुआ, कब बुड़ा हुआ आपको पता नहीं चला, ऐस यज ज्यात्वा, इस्टवभवति, मत्तो भवति, आत्मा रामु भवति, जिसको जान लेने पर शान् leicht हो जाता है, वो मस्त हो जाता है, वो आत्मा राम हो जाता है, ये आई दिवाले अंदर की, तो इस भाकतिकर दीप और प्रेम कर बाती किसी बजार में नहीं मिलती है, बाहरी दीपक और बाती तो बजार में मिल जाती, लेकिन भक्तिकर दीप प्रेम करी बाती, कहां मिलेगी? बोले साधु संगति करियान दिन राती यदि भगवत प्रेमी महत्माओं का संग हो जाए तो दीपग भी मिल जाएगा बाती भी मिल जाएगी और प्रकास भी हो जाएगा अज्यानंद कार नष्ठ हो जाएगा हमें लगता है खूब बढ़िहा दीपग जलाए और मंजीरा उठावे भगवन नाम किरतन करें दस बीस पचास लोग मिलके फिरे कांत में नाम जब करें ठाकुर्जी को भोग लगाए आर्ती करें तो ये सात्विक भगवान आये तो सब उत्सव मनाए आनन्द मनाए आशुरी प्रवत्ती वाला कोई भी कारें ना हो और अंदर भी जब हम नाम जब करेंगे भक्ती करेंगे तो अंदर प्रकास बहुत जरूरी है आज हमारे बाहर तो प्रकास की बहुत बड़ी हां बिवस्ताय है आई लोजन बिजली सब चल रहे जब बिजली नहीं तो जनरेटर से चल जाएगा अंदर अंधकार शाया हुआ है इस अंधकार में जब तक दीपावली नहीं होगी तब तक वास्तवी का अनंद कानुभा और यहां आनंद जैसे हम देखो अंधकार में कहारत्शी को साफ समझ रहें बैवीत हो रहें शरीर में इतनी आ सकते हैं मैंने मान लिया मैंस्त्री हूँ मैं मान लिया मैंने पुरुश हो नहीं है तू यह तेरी पोशाग है और जितने भी दुख है सब इसी में आते हैं तू कहे को इसको पकड़े हुए है तू अपने स्वरूप को देख तू अलग ह आप ये बात सभजले के लिए साध़ जाए अब तुम गंदे आचरन करते हो गंदा चिंतन करते हो कैसे तुम अपने स्वरूप को जानोगे तो यही ग्यान प्रकास यही ग्यान हो जाए कि मैं भगवान का अंशू जैसे भगवान के तेमा मैवांसो और भगवत प्राप्ति क उसे कहीं भी बिचलित नहीं कर सकता आयेगा दुख बचो दुख आने के पहले जहां दुख का प्रहार होना है उसे अलग हो जाओ बिल्कुल आप अलग है जैसे मेरे टेबल मेरा हाथ मैं आथ तो नहीं हूँ मेरा उपर पूरे मेरा兩 खुद आप बोल ले मैं शरीर ऐसा तो नहीं कोई कहता है मेरा सरी बतांब मैं नहीं हूं ऐवाँ आप इस ढलग को अपने में धर लिए अब धुरुगति हो रहे मैं धनी मैं निर्धान ये प्रपंच छा गया इसी दीपावली में ये देख लो प्रकास में कि तुम ये नहीं हो जो तुम दुख पा रहे हो तुम दुख कोई भी दुख तुमें छू नहीं सकता आनंद सिंदु का बच्चा आनंद सिंदु है इस्वारंस जी विनासी चेता नमल सहद ये दीपावली हमारी हरदय में भी जलनी चाहिए बाहर शावधानी पुर्वक नाम जब करें अच्छे भोग प्रभू को लगावें यो दंडता वाले कार जुआ खेलना वे सब ऐसे कारिना करें और अंदर की दीपावली जलाने की भी एक बार कोसिस करें अगर जल गई त आज से द्रिण निश्चे करो कि आज से मैं यह वैसन छोड़ दूगा तो मारजी आज बहुत सारे नए जुवक भी आपसे जुड़े हैं मारजी तो मारजी आपकी तरफ से उनके लिए क्योंकि उनको एक द्रिटा चाहिए कि कोई तो एक बोले हमें कि आज से वैसन नहीं क प्राया हरे कांतिक के समापन में सबसे कहते हैं ए भया तुम आये हो आज से तुम गलत आचरन करो सराबन पियो माता व बहनों की तरफ पाप दृष्टी से मत देखो माता पिता को भगवत भाव से देखने के लिए बुद्धी सुद्ध चाहिए जगत में अगर उन्नती प अगल से निकले कोई बहन मुबाइल से बात कर रहे ऐसा जिटका के नाक के बल गिर गए मुग के बल गिर गए कितने को मुबाइल जंजीर सोने की चैन कितने को की 40,000-50,000 पकड़ा राक्षसी बुद्धी से खीचा और तो मोटर सेखिल बेठा ऐसा खीचा वो कई तरह गिर कि हमारा भारत देश का समाज एक धार्मिक समाज एक शांति प्री समाज और श्वयम परमानन में डूबने वाला बन जाए यह तुम्हें नसे बाजी गंदे आचरन भड़ा देखो नो क्या परिणाम होता है मलो दो चार बार नहीं पकड़े गए आप लेकिन जब पकड़े जाओगे तब तब ऐसी पिटाई होगी यहां वाजीवन का अगर छूट भी गए तो यहां से तुम भले छूट जाओ किसी प्रमान दे कर लेकिन एक और नयायाले है जहां राई पाई की चूक नहीं होती कोई गोस नहीं चलती वहां के नयायले से डरो पक्का यहां तो मान त्याग गंदे विशन गंदे हार का त्याग यहीं भारी उत्सव हो जाएगा यहीं भेट मांगते हैं जब को एक आंतिक में कभी भाव आता तहीं कहते हैं आप सब यह गंदे आचरण यहां छूड़ जाओ धाम है भगवान का अब जो मालू ठीक कहा कि दिवाली का पर्व है तो कुछ ने कुछ लेंदेन भेट होती है ना कोई प्रीजन आया उनके खवाया प्याया कुछ है तो हमारी प्रियता यहीं कि तुम सुकी रहो तुम स्वस्त रहो तुम मुश्कुराओ तुम आनंदित हो कैसे अच्छे आचरणों से भगवन नामजत से अगर बुरे रुपे के कारण जब हमारी बात बिगड़ जाती है तो हमारी पद्वी और शमाज की प्रियता सब नश्ठों एक गलती ने पूरा मिट्या मेट कर दिया कोई अधिकारी जी थे तो उन्होंने मात्र दस अजार रुपे की प्रियता में उनको उन्हीं के अधिकारी जन जो क् कहते हैं वो उनको ऐसे बुरी तरे पकड़ के लिए जा रहे थे अब मुझे किसी के दबाव और प्रलोबन में आकर कभी वो मत करना कि एक न्याय और विभाग है वहां तुम्हें कट घरे में खड़ा किया जाए क्योंकि सब का न्याय अधिस स्री कृष्ण है वो जम न्या आख जुकाने वाले नहीं बनो आख में आख डाल के बात करने के चमता रहे और अपने पद के द्वारा अधर्म को दंड देने के चमता रहे अगर आप गलती कर दिये तो पढ़ाई लिखाई माता पिता समाज इस तो आप आख नहीं मिला पाएंगे सब बिर्थ हो जाएग बहुत आप अधर्म पूर्वक धर्म लेओ तो आप देखो आपका परिवार भिखर जाएगा अशांती पैदा हो जाएगी ऐसी संताने पैदा होंगी जो आपको हर समय देखकर जलाती रहेंगी पक्का विस्वात मानना अधर्म के धन से कभी सुक शांती नहीं मिलती और य इंशा करना और चूरी करना जैसे चूरी माने जाती है अधिकार के बिप्रीथ आचरन करना क्यों ये जब होगा तो कल यूग बेठाएगा फिलय को एस्तान दिए कल दो शांते साथ क्ष्शा करा देगा एक बड़े धर्मात्मा महा पुरुस की बुद्धी में बैठ गया क लिए मुकुट लगाने कारण जरासंद का एक रिशी के गले में मरा हुआ सर्प डाल दिया और कारण बन गया साथ दिन में तक्षक काटेगा ऐसा संगीर इसी ने साफ दे दिया इसलिए बहुत शाव धान हमारे पास भगवान की कृपास से जो आपका आना हुआ है आप नसा रही आप गंदे आच्रण रही एक अच्छे मानों बने तब आप में देवता बनने की सामर्था वे दैवी सं सकते हो जम नारायन नर बन सकता है तो सेड़ी हुई ना तो आप इसे से चड़ सकते हो नर नारायन बन सकता है क्योंकि हम उसी के अंस है इसलिए सत्संग का लाब ले और व्यर्षनों को त्याग दे ब्रंदावन में बैठे हो अगर नियम ले लो तो बहुत बड़ा सायोग कि मिल जाएगा कोई कसम खोआ जाती तो मंदिर में नहीं चका जाता है चलो मंदिर में एक मंदिर क्या यहा तो तो दा मैं चौरासी कोस ब्रज यानियम लेलो सराब नहीं पिएंगे मांस नहीं खाएंगे पराई माता बहन को गंदी दृष्टी से नहीं देखेंगे चोरी नहीं करेंगे जुआन नहीं खेलेंगे इंसान नहीं करेंगे लेलो अंदर से जो नहीं करते हो तो धन्यवाद के पातों जो क बताना जो दवाईयों से तुम नसा ने छोड़ सकते बात मान लेना वो पावर आपको अपने आप पहुंच जाएगा और वो ना करें भाचे में बोलेने की सामर्त ने आप सची समझ लेना यह दिमाग जो काम कर रहे हमारा नहीं कर रहा है सरीर का यह स्रीकृष्ण का कर रहा आप देखो आप में सामर्त आ जाएगी आप वचन पकड़े रहना जहां भी होगे वहीं स्रीकृष्ण है तो भक्त जनों केसी लगी आपको महराजी की दीपावाली के उपलक्ष में बनाई हुई वीडियो अगर आपने इस वीडियो को पसंद कर रहे तो महराजी की वीड जिश्ना जे श्री राधे